Please subscribe the channel and press the bell icon for latest update. Video को लाइक और शेयर करना ना भूलें।
हे गाइस, स्वागत है आपका Pratiyogita Sansaar में। और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस बेस्ड कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न के बारे में। और ये प्रश्न जो है competitive exam point of view से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आजकल कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कंप्यूटर से एक दो प्रश्न अवश्य पूछा जाता है। और MS office एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है और उम्मीद करता हूँ इस जो वीडियो में जो हम मैंने क्वेश्चन कवर किए हैं इससे आपको एग्जाम में एक दो प्रश्न तो अवश्य आएगा, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कंप्यूटर का। तो आइए शुरू करते हैं। ms excel को किस नाम से जाना जाता है? तो ms excel जो है वो उसे किस नाम से जाना जाता है? वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम या B presentation, C spreadsheet program या डी इनमें से कोई नहीं। तो जो ms excel है इसे जाना जाता है स्प्रेडशीट प्रोग्राम के नाम से। ms excel जो है वो अर्थमेटिक कैलकुलेशंस के लिए यूज़ किया जाता है और ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है एक। नेक्स्ट, एक्सेल वर्कबुक में बाय डिफ़ॉल्ट कितनी शीट होती हैं? तो कितनी शीट होती हैं? दो, पाँच, तीन या इनमें से कोई नहीं। तो कितनी होती हैं? वो होती हैं तीन। एक्सेल जो वर्कबुक है उसमें बाय डिफ़ॉल्ट तीन शीट होती हैं। नेक्स्ट, ms excel में बनी हुई फाइल के प्रत्येक पेज को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? बुक कहते हैं, डॉक्यूमेंट कहते हैं, शीट कहते हैं या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है option C sheet. MS Excel में बनी हुई फाइल को कहते हैं, फाइल के प्रत्येक पेज को कहते हैं शीट। जो M X M S Excel की फाइल होती है उसके प्रत्येक पेज, उसमें हर पेज को शीट कहा जाता है। नेक्स्ट, वर्कशीट में डाटा किसमें संगठित होता है? तो रो में होता है, कॉलम्स में होता है या बोथ में होता है और बी या ऑप्शन डी नन। तो जो वर्कशीट में डाटा संगठित होता है वो ऑप्शन सी इसका सही जवाब है, A and B, row and column के रूप में जो है संगठित होता है इसमें। रो एंड कॉलम के इंटरसेक्शन को क्या कहते हैं? तो रो एंड कॉलम के इंटरसेक्शन को आपके ऑप्शंस हैं A cell, B group, C both या डी नन। तो रो एंड कॉलम के इंटरसेक्शन को कहते हैं सेल। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा जा सकता है क्योंकि MS office से में जो है एक्सेल से ये प्रश्न अक्सर पूछा जाता है। नेक्स्ट, एक्सेल का प्रयोग होता है A make data, B make chart for the data, C organise the data and D all of the above. तो इसका सही जवाब है ऑल ऑफ the above. इन सब के लिए जो है make data, make chart for data and organise the data, इन सब के लिए जो है ms excel का प्रयोग होता है। नेक्स्ट, एक्सेल <clears throat> का उपयोग किन क्षेत्रों में होता है? A accounting, B data analysis, C both और D none of the above. Excel का उपयोग किन क्षेत्रों में होता है? तो इनमें जो है ऑप्शन सी सही है क्योंकि अकाउंटिंग और डाटा एनालिसिस के लिए जो है एक्सेल का उपयोग होता है। नेक्स्ट, MS excel 2010 की एक वर्कशीट में कितने रो और कॉलम होते हैं? तो कितने रो और कॉलम होते हैं? आपके ऑप्शंस हैं ए दस अड़तालीस पाँच सौ छिहत्तर, दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रो और सोलह हज़ार तीन सौ चौंतीस कॉलम। ऑप्शन बी पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस रो एंड दो सौ छप्पन column. Option C A and B दोनों या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ms excel जो है उसमें होते हैं दस दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर जो होती है रोज होती है और कॉलम होते हैं सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी। तो ये याद रखने वाली बात है और ये पूछा भी जाता है, इसको आप ध्यान से याद कर लें क्योंकि हो सकता है इस बार भी ये पूछा जाए। नेक्स्ट, एक्सेल वर्कशीट में प्रथम सेल को लेबल किया जाता है। ये है आपका ऑप्शन है double A, option B A one, option C A A capital A और स्मॉल ए, या ऑप्शन डी ए ओ। तो इसका सही जवाब है ए वन। जो है शीट में प्रथम सेल को जो है लेबल किया जाता है उसको क्या दिया जाता है, उसको ए वन नाम दिया जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन ms excel की टर्म नहीं है? तो कौन सी टर्म नहीं है? Cells, B rows, C columns या डी डॉक्यूमेंट। तो डॉक्यूमेंट जो है वो ms excel की टर्म नहीं है। नेक्स्ट, power point प्रेजेंटेशन में डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन होता है। क्या होता है power point प्रेजेंटेशन में डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन क्या होता है? Option A P P O dot P P O, option B dot P P T, option C dot P P या ऑप्शन डी डॉट पी पी ई। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी डॉट पीपीटी जो है एक्सटेंशन के लिए यूज होता है डॉट पीपीटी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से स्लाइड शो किसमें होता है? Ms Word में होता है स्लाइड शो, या option B M S Excel में होता है, या option C M S power point में होता है, या option D M S Access में होता है। तो किसमें स्लाइड शो होता है? तो ये होता है power point में स्लाइड शो होता है। एम एस power point में स्लाइड्स बनाते हैं हम, उसमें स्लाइड शो होता है। नेक्स्ट, आप स्लाइड शो को कैसे रोक सकते हैं? इसके लिए क्या मतलब स्लाइड शो, अगर आप स्लाइड जो है शो चला है तो आप उसको किस तरह से रोक सकते हैं? ऑप्शन ए डिलीट बटन को दबाकर, ऑप्शन बी एस्केप बटन को दबाकर, ऑप्शन सी राइट एरो को दबाकर, या ऑप्शन डी लेफ्ट एरो को दबाकर। तो इसका सही जवाब है option B X X escape जो बटन होता है, एस्केप बटन जो होता है, आप उसको दबाकर जो है वो स्लाइड शो को रोक सकते हैं। <clears throat> नेक्स्ट, विभिन्न स्लाइड्स में मोशन इफेक्ट लागू करने के लिए आप power point का कौन सा फीचर यूज़ करेंगे? जब भी आपको मोशन इफेक्ट डालने हैं तो स्लाइड में, तो आप कौन सा फीचर यूज़ करेंगे उसमें? Option A slide translation, option B slide design, option C animation of object, या ऑप्शन डी एनिमेशन स्कीम। तो उसमें जब भी आपको स्लाइड में मोशन इफेक्ट डालना है तो आपको एनिमेशन स्कीम में जाकर उस जो है आप यूज़ करेंगे फीचर एनिमेशन।
नेक्स्ट, आप कैसे किसी प्रेजेंटेशन में चार्ट को रख सकते हैं? A edit chart, B insert picture chart, option C insert chart या ऑप्शन डी व्यू चार्ट। तो किस तरह रख सकते हैं आप? तो आप रख सकते हैं ऑप्शन बी इंसर्ट में जाना है आपको, फिर पिक्चर पे क्लिक करना है और फिर पिक्चर में क्या चाहिए आपको, चार्ट चाहिए, तो आप इस तरह प्रेजेंटेशन में जो है चार्ट रख सकते हैं। नेक्स्ट, स्लाइड में किसी पिक्चर को रीकलर करने की कमांड क्या है कि अगर किसी पिक्चर को आपने रीकलर करना हो तो क्या है? Option A insert picture and recolour, option B tool picture recolour, option C format picture recolour या option D edit picture recolour. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी फॉर्मेट में जाना है, फिर पिक्चर और फिर उसको रीकलर। नेक्स्ट, वर्तमान स्लाइड को स्लाइड शो के रूप में प्रयोग करने हेतु संक्षिप्त जो है वो कौन सी शॉर्टकट है प्रयोग में लाई जाती है? Option A shift plus F five, option B control shift plus F five या option C control plus F two या ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो स्लाइड शो को प्रयोग करने में जो आपका शॉर्टकट की यूज़ की जाती है वो है शिफ्ट प्लस एफ फाइव। जब आप दबाते हैं तो आपका स्लाइड शो शुरू हो जाता है। नेक्स्ट, power point में बनी हुई फाइल का डिफ़ॉल्ट नाम क्या होता है? क्या होता है जो power point में बनती है फाइल उसका डिफ़ॉल्ट नाम? Option A book, option B document या option C presentation, option D untitled. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी प्रेजेंटेशन। जो भी power point में फाइल बनती है उसका डिफ़ॉल्ट नाम होता है प्रेजेंटेशन। नेक्स्ट, स्लाइड शो को रन करने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? रन, स्लाइड शो, शो या रन स्लाइड। तो इसका सही जवाब है स्लाइड शो। जब स्लाइड शो को हम रन करते हैं तो उसमें जो है स्लाइड शो पर क्लिक करते हैं तो स्लाइड शो चल पड़ता है। नेक्स्ट, power point प्रेजेंटेशन निम्नलिखित एप्लीकेशन प्रोग्राम का एक हिस्सा है। Lip office, star office, open office या MS office. तो यह है MS office का जो है एक एप्लीकेशन प्रोग्राम है power point. तो आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इंपॉर्टेंट वीडियो है, पूरा देखें और अगर देख लिए है आपने तो एक बार फिर देखें, क्योंकि ताकि आपको ये बातें जो इसमें बताई गई हैं पूरी तरह से याद हो जाएँ। एग्जाम में इनमें से कुछ ना कुछ अवश्य आएगा। Thank you.